विजय पांडुरंग Bhatkar एक भारतीय कंप्यूटर वैज्ञानिक, आईटी नेता और एजुकेशनिस्ट हैं। उन्हें सुपर कंप्यूटिंग में भारत की राष्ट्रीय पहल के वास्तुकार के लिए जाना जाता है, जहां उन्होंने Param super computer के विकास का नेतृत्व किया। Bhatkar जी पद्म भूषण, पद्मश्री और महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार विजेता हैं। भारतीय कंप्यूटर पत्रिका डेटा क्वेस्ट ने उन्हें भारत के आईटी उद्योग के फ्रंट लिस्ट में रखा है। वह सी डैक के संस्थापक कार्यकारी निदेशक थे और वर्तमान में भारत के लिए एक्सास्केल सुपर कंप्यूटिंग मिशन विकसित करने पर काम कर रहे हैं। Bhatkar जनवरी 2017 से नालंदा विश्वविद्यालय के चांसलर भी रहे हैं। इससे पहले उन्होंने 2012 से 2017 तक आईआईटी दिल्ली के बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के अध्यक्ष के रूप में कार्य किया। वर्तमान में वे भारतीय के एक नॉन प्रॉफिटेबल संगठन विज्ञान भारती के अध्यक्ष के रूप में कार्यरत हैं। वैज्ञानिक Vijay Bhatkar का जन्म महाराष्ट्र के अकोला जिले में हुआ था। उन्होंने नागपुर विश्वविद्यालय से इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में बी की डिग्री और एमएस यूनिवर्सिटी ऑफ बड़ौदा से एमए की डिग्री प्राप्त की। बाद में उन्होंने आईआईटी दिल्ली से पीएचडी की। भारत ने अमेरिका से सुपर कंप्यूटर खरीदने की पहल की। अमेरिका पहले क्रे एक्स एमपी नामक एक सुपर कंप्यूटर प्रदान करने के लिए सहमत हुआ, लेकिन बाद में इसे देने से इनकार करते हुए यह संदेह जताया कि भारत इसका इस्तेमाल परमाणु हथियार कार्यक्रम के लिए कर सकता है। उस समय तक भारत में बहुत से अच्छे कंप्यूटर टेक्नोलॉजिस्ट उभर चुके थे, इसलिए भारत ने अपना खुद का शक्तिशाली सुपर कंप्यूटर बनाने का फैसला कर लिया। उनकी परियोजना Vijay Bhatkar को सौंपी गई, जो सुपर कंप्यूटिंग के वास्तुकार के लिए जाने जाते थे। उन्होंने सुपर कंप्यूटर के विकास का नेतृत्व किया और इसे Param super computer का नाम दिया। उन्होंने 1991 में पहला भारतीय सुपर कंप्यूटर param 8000 और बाद में 1998 में param 10000 विकसित किया। सुपर कंप्यूटरों की param श्रृंखला के आधार पर उन्होंने राष्ट्रीय Param सुपर कंप्यूटिंग सुविधा एनपीएसएफ का निर्माण किया, जिसे अब गरुड़ के माध्यम से ग्रिड कंप्यूटिंग सुविधा के रूप में उपलब्ध कराया गया है। राष्ट्रीय ज्ञान नेटवर्क एनकेएन पर ग्रिड उच्च प्रदर्शन कंप्यूटिंग एचपीसी।
बुनियादी ढांचे के लिए राष्ट्रव्यापी पहुँच प्रदान करता है। वर्तमान में Bhatkar राष्ट्रीय ज्ञान नेटवर्क पर क्षमता और बुनियादी ढांचे के माध्यम से सुपर कंप्यूटिंग पर काम कर रहे हैं। वे जीआईएसटी बहुभाषी प्रौद्योगिकी के विकास, कंप्यूटर के लिए एमकेसीएल के कंप्यूटर साक्षरता कार्यक्रम और आईसीटी से संबंधित परीक्षाओं पर कोचिंग प्रदान करने के लिए एजुकेशन टू होम ईटीएच जैसी आईसीटी पहलों में भी शामिल रहे हैं। Bhatkar ने कई राष्ट्रीय संस्थानों और अनुसंधान केंद्रों के निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है, जिसमें Centre for Development of Advance Computing C DAC Electronics Research and Development Centre E R and D C Thiruvananthapuram, Indian Institute of Information Technology and Management, Kerala ETH शामिल हैं। पुणे में अनुसंधान प्रयोगशाला और अंतर्राष्ट्रीय सूचना प्रौद्योगिकी संस्थान, महाराष्ट्र नॉलेज कॉरपोरेशन और India इंटरनेशनल मल्टीवर्सिटी। उन्होंने भारत सरकार की वैज्ञानिक सलाहकार समिति सीएसआईआर शासी निकाय, आईटी टास्क फोर्स और महाराष्ट्र और गोवा की सरकारों की ई गवर्नेंस समिति के अध्यक्ष के रूप में कार्य किया है। वह विज्ञान भारती के अध्यक्ष के रूप में भी कार्य कर रहे हैं। 2016 में Bhatkar को विज्ञान और इंजीनियरिंग अनुसंधान निकाय के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया था। जनवरी 2017 में Bhatkar को नालंदा विश्वविद्यालय के चांसलर के रूप में नियुक्त किया गया था। वह मल्टीवर्सिटी के संस्थापक चांसलर और चीफ मेंटर भी हैं। Dr. Vijay Bhatkar ने 2012 से 2017 तक आईआईटी दिल्ली के गवर्नर्स बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में कार्य किया है। वह ETH education to home research lab के अध्यक्ष, सरकारी कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग के प्रबंधन बोर्ड के अध्यक्ष भी हैं। अमरावती डीवाई पाटिल विश्वविद्यालय के चांसलर और विज्ञान भारती के राष्ट्रीय अध्यक्ष। भारत भर में 6000 से अधिक वैज्ञानिकों का एक जन विज्ञान आंदोलन के अध्यक्ष भी रहे हैं। Bhatkar ने 12 पुस्तकों और 80 से अधिक तकनीकी और शोध पत्रों को लिखा और संपादित किया है और कई विश्वविद्यालय कन्वोकेशंस समारोहों, अंतर्राष्ट्रीय और राष्ट्रीय सम्मेलनों और सार्वजनिक समारोहों को संबोधित किया है। आशा है आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। ऐसे ही ज्ञानवर्धक वीडियो देखने के लिए कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको यह पसंद आया हो तो लाइक बटन को दबाएँ और अपने दोस्तों को शेयर करें। इस चैनल को बेहतर बनाने के लिए किसी भी टिप्पणी का स्वागत है। धन्यवाद।